नमस्कार, Madhya Pradesh की बात आप देख रहे हैं। मैं हूं पुनीत पाठक। बीते कुछ दिनों से इंदौर में लगने वाले पोस्टर्स को देखें तो इनसे साफ इशारा मिलता है कि लोकसभा चुनाव के बाद Kailash Vijayvargiya एक बार फिर से मध्य प्रदेश की राजनीति में सक्रिय होना चाहते हैं, या कम से कम उनके समर्थक चाहते होंगे, और इसीलिए शायद वैसा माहौल है। वैसे मौजूदा दौर में लोकसभा चुनाव में पश्चिम बंगाल में मिली अपेक्षित सफलता के बाद पार्टी में विजयवर्गीय का कद काफी बढ़ा है। पश्चिम बंगाल जैसे राज्य में भाजपा की जीत का परचम लहराकर Kailash Vijayvargiya ने यह तो साबित कर दिया कि वो हर एक चुनौती के लिए तैयार है। एग्रेसिव राजनीति करने वाले विजयवर्गीय के अंदाज और सक्रियता दोनों को देखकर लगता है कि शायद अब मध्य प्रदेश में बदलाव की हवा बह चली। वैसे विजयवर्गीय का मिशन बंगाल अभी बचा है, लेकिन उनके समर्थक ये मांग करने लगे हैं कि उन्हें अब भाजपा में एक नई और बड़ी जिम्मेदारी दी जाए। Kailash Vijayvargiya पार्टी के भीतर अब एक ऐसा नाम बन चुका है जिसे मध्य प्रदेश भाजपा की राजनीति के दूसरे पर्याय के तौर पर देखा जाने लगा है। भाजपा के राष्ट्रीय महासचिव बनने के बाद पश्चिम बंगाल के प्रभारी के तौर पर विजयवर्गीय ने जो कर दिखाया, उस उपलब्धि के आगे मध्य प्रदेश भाजपा के नेता बोने नजर आते हैं। विजयवर्गीय ने कुल 6 चुनाव लड़े और कोई चुनाव नहीं हारे। केंद्र में मोदी सरकार आने के बाद से विजयवर्गीय की राजनीति में बड़े बदलाव दिखे। पहले 2014 में Kailash Vijayvargiya को हरियाणा की जिम्मेदारी मिली, जहां Kailash Vijayvargiya ने कांग्रेस के गढ़ में भाजपा की स्पष्ट बहुमत वाली सरकार बनवाई। फिर 2015 में मध्य प्रदेश सरकार में मंत्री पद छोड़ भाजपा के राष्ट्रीय महासचिव बने। विजयवर्गीय की काबिलियत पर भरोसा करते हुए राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह ने उन्हें सबसे कठिन राज्य पश्चिम बंगाल की कमान सौंपी, जहां विजयवर्गीय ने भाजपा का सूखा खत्म कर 18 सीटें दिलवाईं। पश्चिम बंगाल में विजयवर्गीय ने अपने राजनीतिक कौशल का परिचय देते हुए सबसे पहले कार्यकर्ताओं का भरोसा जीता और मुकुल राय जैसे तृणमूल कांग्रेस के बड़े नेता को तोड़कर ममता बनर्जी को झटके दिए और फिर हिंदुत्व कार्ड खेलते हुए बंगाल में भाजपा की नई विचारधारा को जन्म दिया।
देखिए, लंबे समय तक उनके साथ काम करने का मौका मिला है और चाहे जब विधानसभा उन्होंने चुनाव लड़ा, 4 नंबर विधानसभा में, तब मैं 4 नंबर में ही था और चुनाव लड़ा। फिर विभिन्न नगर निगम के महापौर रहे और प्रदेश में मंत्री रहे, अब राष्ट्रीय महामंत्री हैं और पश्चिम बंगाल देख रहे हैं। तो जिस काम को वो हाथ में लेते हैं, पूरी ईमानदारी, पूरी मेहनत के साथ वो करते हैं और वो लक्ष्य में पहुंचने का प्रयास करते हैं।
जो पश्चिम बंगाल हो, हरियाणा हो, जहाँ भी उनको जिम्मेदारी दी है, उन्होंने संगठन के अनुरूप काम कर कर दिखाया है। और हम कार्यकर्ताओं की तो सबकी यही इच्छा है कि वो कहीं ना कहीं राष्ट्रीय स्तर पे एक बड़े चेहरे के रूप में आए, या तो अभी जो चल रहा है कि राष्ट्रीय अध्यक्ष वाला मामला चल रहा है, या तो राष्ट्रीय अध्यक्ष बने तो बड़ी खुशी होगी।
विजयवर्गीय की एग्रेसिव राजनीति ने जहां उन्हें एक के बाद एक कामयाबियां दिलाई, उनके समर्थक बढ़े, तो उतने ही पार्टी के भीतर उनके दुश्मन भी बने। तभी तो उनका हर आंदोलन, हर कार्यक्रम वन मैन शो की तरह रहता है।
कि BJP के जो कार्यकर्ता हैं सब में अपना अपना एक शैली होती है। कैलाश जी की शैली में उनका एक आक्रामक स्वभाव जो है, उनकी शैली, वह उनकी विशिष्टता है। उनको क्या दायित्व मिलना चाहिए यह भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता न केवल वे भी नहीं सोचते इस बारे में। हमारे यहाँ एक व्यवस्था है कि अपना हम चरवती चरवती अपन चलते रहें, चलते रहें, अपने कार्य करते रहें। संगठन इस बात का विचार करता है कि किस व्यक्ति की उपयोगिता कहाँ पर है।
विधानसभा चुनाव में कांग्रेस को स्पष्ट बहुमत नहीं मिला है और विजयवर्गीय की राजनीतिक सक्रियता को देखकर कांग्रेस का आरोप है कि विजयवर्गीय प्रदेश सरकार को गिराना चाहते हैं।
Kailash Vijayvargiya विगत 4 वर्ष से इंदौर शहर में ही नहीं है, वो पश्चिम बंगाल में घूम रहे हैं। एकदम अचानक उनको याद आती है मध्य प्रदेश सरकार की और मध्य प्रदेश में इंदौर आने की, और एक ट्रैक्टर रैली निकाल देते हैं और सरकार के खिलाफ में उलूल उलूल बोलना चालू कर देते हैं और माननीय कमलनाथ जी के खिलाफ में। इंदौर शहर जो कि अहिल्या माता का शहर है और यहाँ पर एक तहजीब रहती है, एक मान सम्मान की राजनीति होती है, वो सम्मान की सारी मर्यादा उन्हें तोड़ दी।
राष्ट्रीय स्तर पर और राज्य में नए पार्टी अध्यक्ष की नियुक्ति करने को लेकर अटकलों का दौर चल रहा है। इस बीच Kailash Vijayvargiya ने इंदौर में किसान आक्रोश रैली निकालकर प्रदेश और पार्टी में अपना कद बता दिया है। शिवराज सिंह चौहान की राष्ट्रीय सदस्यता अभियान प्रमुख बनने के बाद अब कैलाश समर्थकों को इंतजार है विजयवर्गीय को नई और बड़ी जिम्मेदारी मिलने का। दीपक यादव, IBC24, Indore. तो दो बातें पूरी तरह से क्लियर हैं। एक तो ये कि विजयवर्गीय ने प्रदर्शन करके और उसके पहले बड़ी जिम्मेदारियों को निभाकर राष्ट्रीय स्तर के ऊपर जहां अपनी धमक का एहसास कराया, तो वहीं प्रदेश में लौट करके एक बड़ी रैली करके प्रदर्शन करके सरकार को और सत्ता पक्ष के साथ साथ अपनी पार्टी को, अपनी पार्टी के नेताओं को ये जता दिया कि उनके जितना बड़ा कद कम से कम कामयाबी के मामले में फिलहाल नहीं है। और इसीलिए अब उनके समर्थक खुलकर कहते हैं कि चाहे प्रदेश अध्यक्ष चाहे राष्ट्रीय अध्यक्ष जो भी ढूंढा जा रहा है उसमें Kailash Vijayvargiya की एक बड़ी भूमिका उनके समर्थक कम से कम चाहते हैं, देखते हैं, और ये बड़ी भूमिका मिलना चाहिए क्योंकि वो डिजर्व करते हैं। अब क्या इसके मायने निकाले जाएं, किस तरह के इसके अर्थ होंगे राजनीति में, इस पर हम बात करेंगे, क्योंकि ताई और भाई की लड़ाई और जो प्रदेश की सरकार थी BJP की, उसके साथ में जो दो ध्रुव बने थे वो भी किसी से छिपा नहीं है। दीपक विजयवर्गीय साहब भारतीय जनता पार्टी की तरफ से और राजनीतिक विश्लेषक के तौर पर गिरजा शंकर जी हमारे साथ इस मंच पर जुड़ चुके हैं। आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है।
दीपक विजयवर्गीय जी, पिछले कुछ दिनों से जब से चुनाव खत्म हुए, लोकसभा चुनाव खत्म हुए हैं, पार्टी उत्साह में है, कार्यकर्ता उत्साह में है, जो जीत के आंकड़े हैं उसके बाद में Kailash Vijayvargiya का इंदौर लौटना, उनके होर्डिंग पोस्टर सब ये जताते हैं, उनके समर्थक खुलकर कहते हैं कि अब राष्ट्रीय अध्यक्ष जैसी भूमिका भी वो कम से कम समर्थक देखते हैं। क्या इस पर आपका कहना है?
नहीं, देखिए, ऐसा है कि स्थानीय समर्थक क्या सोचते हैं ये बहुत मायने नहीं रखता, लेकिन पश्चिम बंगाल में जो भारतीय जनता पार्टी की ज़बरदस्त जीत हुई है उसमें कैलाश जी की बहुत केंद्रीय भूमिका रही है, बहुत अच्छी भूमिका रही है और इसीलिए उनके जो समर्थक हैं शायद गौरवान्वित महसूस कर रहे हैं, तो ये उनका स्वाभाविक उत्साह है।
हम्म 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 हम्म
भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ताओं की पार्टी है, सबको भूमिकाएं मिलती हैं, सब अपनी भूमिका का निर्वहन करते हैं और भारतीय जनता पार्टी संगठन का संचालन अलग तरीके से होता है।
हम्म लेकिन ये अलग तरीका इंदौर में जब कभी कोई कार्यक्रम हुआ, पिछले दिनों आपने देखा होगा पूरे प्रदेश में कार्यक्रम होते हैं, लेकिन इसमें राष्ट्रीय स्तर के नेताओं के चेहरे होते हैं, प्रदेश के बड़े नेताओं के चेहरे होते हैं, लेकिन वहाँ पर मध्य प्रदेश का शेर इस तरीके के पूरे बैनर पोस्टर दिखाई पड़े। मंच के ऊपर उनके अलावा, विजयवर्गीय के अलावा या उनके समर्थकों के अलावा कोई दूसरा बड़ा चेहरा दिखाई नहीं पड़ा। इसे क्या आप शक्ति प्रदर्शन देखते हैं, संकेत देखते हैं, या अपनी ताकत का एहसास कराने के तौर पर देखते हैं?
नहीं, उसको अन्यथा देखना मैं समझता हूँ ठीक नहीं होगा। वो इंदौर जिले का स्थानीय कार्यक्रम था और कभी कोई परिवार के किसी व्यक्ति को कोई सफलता मिलती है किसी क्षेत्र में तो स्वागत का कार्यक्रम होता है, तो इंदौर के कार्यकर्ताओं का इंदौर जिले का वो स्थानीय कार्यक्रम था, उन्होंने स्वागत किया।
हम्म हम्म हम्म
और जो जैसा मैंने पहले कहा, पश्चिम बंगाल में भारतीय जनता पार्टी को बहुत बड़ी सफलता मिली है, ऐतिहासिक सफलता मिली है और उसमें कैलाश जी की अहम भूमिका है।
हम्म हम्म हम्म
स्वाभाविक तौर पर उनके स्वागत में भी बातें कही गई, पोस्टर लगाए गए, तो उसको उसी परिप्रेक्ष्य पे देखा जाना चाहिए।
नहीं, लेकिन ये बात तो तय है, ठीक है, आप ये इतना तो स्वीकार कर रहे हैं, पार्टी का हर कार्यकर्ता इसको डिनाई नहीं कर सकता कि पश्चिम बंगाल की जीत में उनका बहुत बड़ा योगदान है। अब उसी आधार पर उनके समर्थक क्लेम कर रहे हैं कि उनको बड़ी जवाबदारी दी जाए। जैसे शिवराज जी को एक जवाबदारी आज दी गई है, उसी तरीके से वो चाहते हैं, लगातार चाहते हैं कि उनको भी एक बड़ी जिम्मेदारी दी जाए। इस पर क्या पार्टी की लाइन भी यही है या पार्टी कुछ नहीं चाहती, केवल उनके समर्थक ही ऐसा चाहते हैं?
नहीं, देखिए, ऐसा देखिए, पहली बात यह है कि समर्थकों की, शुभचिंतकों की अपनी आकांक्षाएं हो सकती हैं।
हम्म
पार्टी हर कार्यकर्ता और नेता को भूमिका देती है और वो सब भूमिका समय समय पर तय होती है।
हम्म हम्म
कैलाश जी को भी कल मैं समझता हूँ संसदीय बोर्ड के संसदीय दल के प्रभारी की जिम्मेदारी मिली है। आज शिवराज जी को भी पार्टी के सदस्यता अभियान की जिम्मेदारी मिली है।
हम्म हम्म
तो सभी नेताओं को जिम्मेदारी दी जाती है समय समय पर, जिसका निर्वहन करते हैं, उसको संगठन के नजरिए से देखना ठीक होगा।
चलिए ठीक है। हर एक राजनीतिक दल की और राजनीतिक दल के प्रवक्ता के नाते आपकी भी जिम्मेदारी बनती है, आप उसका निर्वहन कर रहे हैं। राजनीतिक विश्लेषक के तौर पर गिरजा शंकर जी लगातार ताई भाई के बीच में जो चला या जो प्रदेश नेतृत्व था यहाँ पर पहले जब सरकार चलती थी उसके साथ में जितने पॉइंट्स थे विजयवर्गीय को लेकर वो सबके सामने है। अब जिस तरह के प्रदर्शन कर रहे हैं इंदौर में, जिस तरह के बैनर पोस्टर लग रहे हैं, क्या इससे अपनी ताकत का एहसास करा के, अपनी मौजूदगी का एहसास करा के, जैसा उनके समर्थक कह रहे हैं या समर्थकों के मुंह से ये दर्शाया जा रहा है कि एक बड़ी जिम्मेदारी अब दी जाए, इसका असर आप देखते हैं प्रदेश की सियासत में पड़ेगा, BJP की सियासत में पड़ेगा?
मैं ऐसा नहीं देखता। मुझे लगता है कि इंदौर जो है उनका कार्यक्षेत्र रहा है और उस इलाके में Kailash Vijayvargiya एक बड़ी हैसियत BJP की रूप में वहाँ रहे हैं और चूंकि उनकी जिम्मेदारी पश्चिम बंगाल में लगा दी गई, उनको केंद्रीय स्तर पर महामंत्री बना दिया गया, तो जो एक अब्सेंस प्रदेश में और खासकर इंदौर में जो महसूस किया जा रहा था, उस अब्सेंस को फिल करने की ये जुगत दिखती है। इसको शक्ति प्रदर्शन के रूप में भी देखा जा सकता है कि ये दबदबा उनका प्रदेश की राजनीति में Kailash Vijayvargiya का न रहते हुए भी है, ये दिखाने की बात है। जहां तक आगे जिम्मेदारी का प्रश्न है तो हर नेता के जो समर्थक होते हैं, जो कार्यकर्ता होते हैं, वो चाहते हैं कि उनके उनके नेता को पार्टी में एक बड़ी जिम्मेदारी दी जाए। लेकिन मुझे अभी ऐसा नहीं लगता, क्योंकि साल भर के भीतर बंगाल में विधानसभा के चुनाव हैं और जो लोकसभा चुनाव में सफलता मिली उसमें जो भी Kailash Vijayvargiya जी की भूमिका रही है, जाहिर है कि उस भूमिका का अभी अंत नहीं हुआ है। विधानसभा चुनाव तक उनको वहां रहना है, तो एक साल तो कम से कम लगभग उनकी प्रदेश वापसी होनी नहीं है। और प्रदेश में दरअसल जो BJP के नेताओं के बीच जो हलचल आपको देखने को मिल रही है, उनके कार्यकर्ताओं को, वो ये मानकर चल रहे हैं कि कांग्रेस की सरकार 5 साल चलने वाली नहीं है। कोई अभी BJP विपक्ष में है, तो विपक्ष के BJP को लीड करने के लिए ये शक्ति प्रदर्शन हो, ऐसा नहीं है। ऐसा ये माना जा रहा है कि सरकार 5 साल चलेगी नहीं, देर सवेर बहुत जल्दी ही BJP की सरकार बनेगी। तो सारी दौड़ है वो मुख्यमंत्री पद की दौड़ है, भले ही सरकार BJP की नहीं है। तो ये पूरे जो कवायद है। इधर दूसरी ओर आप देखिए कि पार्टी हाईकमान का जो नजरिया है वो कुछ इस तरह का है कि लगातार एक के बाद एक जितने भी प्रभावशाली नेता BJP के मध्य प्रदेश में हैं, उनकी भूमिका प्रदेश से हटाकर दिल्ली केंद्र में ले जा रही हैं। उमा भारती गई, नरेंद्र सिंह तोमर गए, थावरचंद गहलोत तो पहले से ही हैं, और शिवराज सिंह चौहान जो भूतपूर्व मुख्यमंत्री हैं, वो लगातार ये चाहते रहे कि उनकी भूमिका मध्य प्रदेश में रहे और मध्य प्रदेश में अपना वो काम करते रहें। लेकिन जिस तरह लोकसभा चुनाव में 10-11 राज्यों में उनको चुनाव प्रचार के लिए भेजा गया, तभी ऐसा लग गया था कि उनको लोकसभा चुनाव के बाद राष्ट्रीय स्तर पर कोई जिम्मेदारी दी जाएगी। आज का जो निर्णय है वो इसलिए मैं महत्वपूर्ण मान रहा हूं, हालांकि जो काम दिया गया है वो काम बहुत महत्वपूर्ण नहीं है। 10 करोड़ की पार्टी है मेंबरशिप की, दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी मेंबरशिप के नाम पर ऑलरेडी बन चुकी है, तो उसमें और बहुत कुछ करने की गुंजाइश नहीं है। लेकिन आज केवल एक ही घोषणा हो, एक ही नियुक्ति हो शिवराज सिंह चौहान की, तो इसलिए वो महत्वपूर्ण हो जाता है। और इसको मैं इसलिए भी महत्वपूर्ण मान रहा हूं कि 6 महीने बाद अमित शाह के उत्तराधिकारी का नाम तय होना है, जिसमें अब तक के मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक शिवराज सिंह का नाम कहीं नजर नहीं आया है। अब इस नियुक्ति के बाद शायद है कि एक संभावना के तौर पर उभरें। Kailash Vijayvargiya को भेज दिया गया, तो मध्य प्रदेश के जितने बड़े नेता हैं उनको मध्य प्रदेश की राजनीति से अलग कर दिल्ली ले जाया जा रहा है। तो ये अच्छी बात हो सकती है कि मध्य प्रदेश के नेता इतने प्रभावशाली हैं कि पार्टी के लिए राष्ट्रीय स्तर पर उपयोगी हो रहे हैं, लेकिन किस कीमत पर? प्रदेश का नेतृत्व BJP का जो है वो जिस तरह से उनका पलायन केंद्र की तरफ हो रहा है, नया नेतृत्व किस तरह उभरेगा, इस बात पर चिंता करनी चाहिए BJP को। और जो इनका वैकल्पिक नेतृत्व किस तरह तैयार होगा, ये ज्यादा महत्वपूर्ण है।
जी। एक बात स्पष्ट तौर पर दिखती है गिरजा शंकर जी, जब कभी भी कोई बाकी के नेता, BJP के बाकी के नेता कोई प्रदर्शन करते हैं, हालांकि कल हमने इस विषय को भी उठाया था कि जो नेता आजकल प्रदेश में प्रदर्शन कर रहे हैं वो अपने अपने क्षेत्रों में अलग अलग एक मंच सजाते नजर आते हैं, चाहे मुद्दा एक ही हो, कॉमन हो, लेकिन उस पर वो नेता एक जिम्मेदारी निभाते या अपनी तरफ से केवल एक ही चेहरे नजर आते हैं। लेकिन कलेक्टिवली अगर आप देखें तो BJP के प्रदेश अध्यक्ष हों, पूर्व सीएम हों, ये सब एक साथ नजर आते हैं। लेकिन विजयवर्गीय के प्रदर्शन में हमेशा एक अकेलापन या एक नेतृत्व दिखाई पड़ता है और उसके बाद पार्टी के भीतर भी खलबली होती है और कांग्रेस की तरफ से भी रिएक्शन आता है कि ये हमारी सरकार को गिराने के लिए लगातार काम कर रहे हैं, यानी उनमें भी उनका भी खौफ दिखाई पड़ता है। किस तरह से आप लेते हैं, ये खलबली क्यों होती है? बाकी किसी नेता के नाम पर ऐसा क्यों नहीं होता?
नहीं, ये खलबली जिस तरह से आप देख रहे हैं, मैं समझता हूं वो खलबली नहीं है, ये एक अलग स्टाइल है Kailash Vijayvargiya के काम करने की। और जैसा मैंने पहले कहा, उसको मैं शक्ति प्रदर्शन के रूप में नहीं देखता, बल्कि जो दिल्ली में या बंगाल में जो उनकी भूमिका है और जिसमें उनको अधिकांश वक्त मध्य प्रदेश के बाहर देना पड़ रहा है, तो उनकी जो एब्सेंस यहां बन रही है मध्य प्रदेश में और खासकर इंदौर में, उस वैक्यूम को, उस एब्सेंस को भरने की कोशिश के रूप में ज्यादा मैं देखता हूं उनके प्रदर्शन को। जहां तक BJP के अलग अलग नेताओं का अलग अलग एरिया में प्रदर्शन या जो एक सक्रियता है, उसमें कहीं एक बिखराव जरूर देखने को मिलता है। आमतौर पर होता यह है कि कोई एक कार्यक्रम केंद्रीय स्तर पर, प्रादेशिक स्तर पर तय होता है और उसका क्रियान्वयन, उसका प्रदर्शन और तमाम गतिविधियां वो अलग अलग एरिया में होते हैं और उसको वहां के क्षेत्रीय नेता उसको लीड करते हैं। लेकिन अभी जो हो रहा है, जो कुछ भी, हर नेता, मुझे लगता है कि पार्टी के स्तर पर कोई निर्णय होने के बजाय नेताओं के स्तर पर निर्णय हो रहा है कि कहां पर क्या प्रदर्शन करना है और फौरी तौर पर ये तमाम चीजें हो रही हैं। इसलिए जो Kailash Vijayvargiya का जो कल का शो था वो इसलिए चर्चा में आ गया।
चलिए, अब क्या परफॉर्मेंस दिखाने की कोशिश तमाम नेता कर रहे हैं? क्या परफॉर्मेंस बेस्ड पार्टी जो खुलकर राष्ट्रीय अध्यक्ष एक टारगेट सेट करते हैं, उसे अचीव करने वालों को नई और बड़ी जिम्मेदारियों से नवाजते हैं, क्या उनके सामने प्रदेश का नेतृत्व, जो एक बड़ा सवाल है कि अब प्रदेश में कौन लीड करेगा, यहाँ पर भी एक चेहरा लाने की ज़रूरत है या राष्ट्रीय स्तर पर कुछ महीनों के बाद एक चेहरे की तलाश होगी, उसके विकल्प देखे जा रहे हैं, उनके विकल्पों पर लगातार नामों की बातचीत चल रही है, तो क्या वहाँ तक अपनी बात पहुँचाने के लिए नेता ऐसा कर रहे हैं? दीपक विजयवर्गीय साहब, सबसे इंपॉर्टेंट बात यह कि जैसा खुद गिरजा शंकर जी भी कह रहे हैं कि मध्य प्रदेश के नेताओं की राष्ट्रीय स्तर पर भी अब कई जिम्मेदारियां दिख रही हैं और एक एक करके नेता राष्ट्रीय स्तर की राजनीति के पटल के ऊपर दिखाई पड़ रहे हैं। ऐसे में प्रदेश का नेतृत्व कौन करेगा, किसके हाथ में आएगा, ये तमाम समर्थकों के बीच में चर्चा होती होगी। किस तरह देख रहे हैं पार्टी के प्रवक्ता के नाते और एक जिम्मेदार कार्यकर्ता के नाते, अगले टारगेट्स क्या मिलेंगे राष्ट्रीय अध्यक्ष की तरफ से? क्योंकि कांग्रेस बार बार ये संकेत देती है, कहती है, आरोप लगाती है कि आप ये सब सरकार को अस्थिर करने के लिए कर रहे हैं।
देखिए, ऐसा है, पहली बात तो ये कि पार्टी के प्रदेश के नेता राकेश सिंह जी हैं, जबलपुर के सांसद। पार्टी में समय समय पर कार्यकर्ताओं की भूमिका में बदलाव होता है, तो शिवराज सिंह जी या कैलाश जी की जो नई भूमिकाएं हैं ये उसी का हिस्सा है। अब मीडिया कई बार एक्सपेक्ट करता है कि साहब जो कोई नेता 45 साल में जो भूमिका का निर्वहन कर रहा था, कई बार भूमिकाएं लंबी हो सकती हैं, तो 60 साल में भी वही करेगा, ऐसा संभव नहीं होता है राजनीति में। राजनीति में भूमिकाएं बदलती हैं, तो ये बदलती हुई भूमिकाओं का जो आप देख रहे हैं अपने तरीके से, लेकिन ये कार्यकर्ता के नाते, संगठन को मजबूत बनाने के नाते भाजपा की कार्यप्रणाली है।
नहीं, लेकिन इस कार्यप्रणाली में किसी अन्य नेता के किसी भी हलचल को लेकर के या किसी मूवमेंट को लेकर कभी कोई बात नहीं होती, लेकिन विजयवर्गीय जी को लेकर के लगातार बात चलती है। एक ताई भाई की लड़ाई, ये आप स्वीकार करें ना करें, लगातार चलती आई, उसके अलग विषय हो सकते हैं, अलग कारण हो सकते हैं। उनकी जो एग्रेसिव राजनीति या उनका जो एग्रेसिव स्टाइल है वो पार्टी को तो जीत दिलाता, लेकिन उनके पार्टी के भीतर कई सारे ध्रुवों को भी जन्म दे देता है, इसीलिए शायद उनको बड़ी जिम्मेदारियां प्रदेश के बाहर दी जाती रहीं। एक मैसेज ये भी दिखता है।
नहीं, देखिए, ऐसा है, मीडिया का ऑब्जर्व करने का अपना तरीका हो सकता है।
नेता की काम करने का अपना तरीका हो सकता है, लेकिन भाजपा या संगठन कार्यप्रणाली में कोई बदलाव या कोई फर्क नहीं होता है। अलग अलग शख्सियत होती हैं, अलग अलग व्यक्तित्व होते हैं, उनके काम करने का अपना तरीका होता है और किसी भी अंचल की या किसी भी शहर की राजनीति का अपना तरीका होता है, तो उसको आप अपने तरीके से ऑब्जर्व कर सकते हैं। लेकिन भोपाल की राजनीति या ग्वालियर की राजनीति या इंदौर की राजनीति, इनका अपना अपना तरीका है और वहाँ उसी तरीके से राजनीति होती है।
गिरजा शंकर जी, एक बात यह भी है कि जब से अभी के जी
और मैं आगे कहना चाहूँगा, दिल्ली की राजनीति और मुंबई की राजनीति में फर्क है। तो दिल्ली में दिल्ली की तरीके की होती है, मुंबई में मुंबई की तरीके की होती है।
जी जी नहीं, लेकिन यहाँ एक व्यक्ति की राजनीति के तरीके के ऊपर ही लगातार कमेंट होते रहे हैं या उनके पोस्टर को लेकर के बात होती रही। चलिए ठीक है। गिरजा शंकर जी, एक जो बात आपने भी कही कि अब यहाँ राष्ट्रीय स्तर के ऊपर जिम्मेदारियां मिलने के बाद में एक टारगेट क्या मिलता है अगला, इस पर भी डिपेंड करता है। प्रदेश की सरकार कितना चलेगी, यहाँ नेतृत्व कौन करेगा, इससे कहीं बड़ा सवाल यह है कि जब से सरकार बनी है केंद्र में, उसके बाद से जो बड़े नेता हैं, शीर्ष नेता हैं BJP के केंद्र के, वो अपनी अपनी नई भूमिकाओं में और दोहरी भूमिकाओं में उलझे हुए हैं और अपने कामों में लगे हुए हैं शुरुआती तौर पर, जो जायज भी लगता है। ऐसे में प्रदेश के नेता भी लगातार वैसे ही कुछ परफॉर्म करके वहां तक बात पहुंचाने की कोशिश करते नजर नहीं आते।
नहीं, प्रदेश के नेताओं में जहां तक सवाल है कि उनकी सक्रियता बनी हुई है और विधानसभा चुनाव के बाद सरकार नहीं बनने के बाद जो एक तरह से मायूसी थी वो लोकसभा चुनाव में बेहतर प्रदर्शन करने के साथ वो मायूसी खत्म हो गई है।
हम्म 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 हम्म
जो बड़ा सवाल यहाँ पर जो BJP के अंदर, कांग्रेस के अंदर और नॉन पॉलिटिकल सर्किल में भी यही एक सवाल उभरा हुआ है कि क्या इतने प्रचंड बहुमत से दिल्ली में BJP की सरकार बनने के बाद जो तकनीकी रूप से अल्पमत में जो सरकार है, जिसको पूर्ण बहुमत कांग्रेस को नहीं मिली है और जो समर्थन के साथ सरकार चल रही है, क्या इस सरकार को जो दिल्ली की जो नेतृत्व है BJP का वो चलने देगी, या जिस तरह मध्य प्रदेश के नेता सार्वजनिक रूप से बयान देते रहे हैं कि इस सरकार को हम कभी भी गिरा देंगे, तो क्या उस दिशा में पार्टी हाईकमांड सोच रहा है?
हम्म हम्म हम्म
ये सबसे बड़ा प्रश्न है। और इसी के इर्द गिर्द कांग्रेस और BJP में जो बेचैनी है वो इसी के इर्द गिर्द है। इस सवाल का जवाब किसी के पास नहीं है, लेकिन जो सक्रियता जो दिखती है दोनों दलों में, और सक्रियता भी कह लीजिए, चिंता भी कह लीजिए, व्यग्रता भी कह लीजिए, वो इसी बात को लेकर है। जो जितनी जल्दी इस सवाल का हल सामने आ जाएगा, नहीं तो राजनीतिक अस्थिरता जैसी स्थिति जो है वो मध्य प्रदेश में बनी रहेगी।
हम्म विजयवर्गीय जी, कहीं ये बात है, एक प्रदर्शन करके दो तरफा वार किए हैं विजयवर्गीय साहब ने, Kailash Vijayvargiya साहब ने। एक तरफ जो अपनी गैर मौजूदगी, जैसा आप दोनों कह रहे हैं कि वो अभी लंबे समय तक बाहर थे, दूसरी जिम्मेदारी में बिजी थे, पश्चिम बंगाल में बिजी थे, और अब फिर वापस से पश्चिम बंगाल में शायद उनको वही जिम्मेदारी निभानी पड़ सकती है जब वहां विधानसभा चुनाव होंगे। तो एक तरफ उन्होंने विरोधियों के बीच में ये जता दिया और दूसरी तरफ जो प्रदेश में अगर कोई ऐसी परिस्थिति बनती है बीच में अगर किसी टर्म की जरूरत पड़ती है तो यहाँ भी उनका नेतृत्व, उनका सिक्का, उनका दबदबा कितना ज्यादा है। ये दोनों मैसेज एक ही रैली से दे दिए, एक ही प्रदर्शन से दे दिए, इतना तो स्वीकार करेंगे आप?
नहीं, देखिए ऐसा,
मैं दूसरे तरफ से सहमत नहीं हूं। मैं ये मानता हूं कि जो उनकी एब्सेंस है, आप ये देखिए कि विधानसभा चुनाव में जो सफलता पश्चिम बंगाल में मिली है उसका एकमात्र श्रेय विजयवर्गीय जी को है, ये मैं नहीं मानता।
हम्म हम्म
एक BJP के बहुत बड़े स्तर पर रणनीति थी, एक आक्रामकता थी, इसके कारण उनको फायदा मिला, उसमें प्रभारी के नाते उनको श्रेय तो मिलेगा ही।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन आप ये भी देखिए कि विधानसभा चुनाव में मालवा में जो असफलता BJP को मिली है, मालवा के बड़े नेता हैं Kailash Vijayvargiya, तो वो भी तो उनके खाते में जाएगा।
हम्म हम्म
यदि ताई के चुनाव नहीं लड़ने पर लोकसभा के जो जिनको टिकट दिया गया BJP से, वो Kailash Vijayvargiya खेमे का नहीं है। यदि ऐसी स्थिति में जो जनाधार या जो पकड़ उनकी इंदौर में खासकर थी वो कहीं कमजोर ना हो जाए, ये सबसे बड़ी बात है जो उनके प्रदर्शन के पीछे मैं देखता हूं।
हम्म
इसके आगे की जो तमाम चीजें हैं कि वो आने वाले समय में क्या जिम्मेदारी उनको मिलेगी और क्या वो उनके समर्थक कार्यकर्ता क्या चाहते हैं, ये अलग मुद्दा है। लेकिन फिलहाल उनको प्रदेश में देखिए, जो प्रदेश स्तर का नेता जो प्रदेश की राजनीति करता रहा है, चाहे शिवराज सिंह हो, चाहे Kailash Vijayvargiya हो, यहां तक उमा भारती हो, ये सारे लोग दिल्ली में जाकर या केंद्र के स्तर पर जरूर जिम्मेदारी उनको मिले, लेकिन वे हर हाल में अपने स्टेट में, अपने कार्य क्षेत्र के इलाके में अपने प्रभाव को, अपने जनाधार को बनाए रखना चाहते हैं।
हम्म हम्म
इसीलिए दिल्ली के साथ में लगातार ये कसमकस बनी रहती है कि आप प्रदेश के राजनीति से हाईकमान चाहता है कि आप केंद्र में आ जाएं, तो केंद्र में जाने से मना तो नहीं कर सकते, लेकिन प्रदेश में जो उनका प्रभाव क्षेत्र है उसको वो किसी रूप में नहीं खोना चाहते और इसी जुगत में ये सारे नेता लगे हुए हैं।
ठीक है, चलिए दीपक विजयवर्गीय साहब, बार बार कांग्रेस कह रही कि आपके तमाम प्रदर्शनों का एक ही उद्देश्य है कि आप कांग्रेस की गवर्नमेंट को भ्रम फैलाकर अस्थिर करके बाहर कर दें सत्ता से, इस पर क्या कहेंगे?
देखिए, हमारा एक ही उद्देश्य है कि जनता की बात सत्ता के कानों तक पहुंचाई जाए। मध्य प्रदेश में जब से कांग्रेस पार्टी की सरकार बनी है तो जनता त्राही त्राही कर रही है।
हम्म हम्म
जो भी व्यवस्थाएं 15 सालों में भाजपा ने स्थापित की थी वो पूरी की तरह खराब हो चुकी हैं, चाहे बिजली की बात हो, पानी की बात हो, सड़कें खराब होने लगी हैं।
हम्म हम्म
और सबसे बड़ी बात कि किसानों के संबंध में गरीबों के लिए जो भी योजनाएं भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने शुरू की थी वो सब बंद कर दी गई हैं।
हम्म
किसानों की कर्ज माफी की जो बात कमलनाथ सरकार ने की थी या कांग्रेस पार्टी ने की थी वो पूरी नहीं की गई है।
ठीक है।
तो एक वादा खिलाफ सरकार कमलनाथ की मध्य प्रदेश में बैठी हुई है। अच्छा, दूसरी बात यह है कि कांग्रेस में अंतर्द्वंद इतने ज्यादा हैं।
हम्म
दिग्विजय सिंह को भोपाल में नहीं लड़ने की इच्छा के बावजूद चुनाव में उतारा गया।
हम्म नहीं, सिर्फ वो मैं चाहता था आप सिर्फ उस आरोप के ऊपर आपके तमाम नेता,
गुना से ज्योतिरादित्य सिंधिया नहीं लड़ना चाहते तो ग्वालियर से लड़ना चाहते थे, उसके बावजूद उनको जबरदस्ती उतारा गया। अब दोनों हार गए तो अंतर
ठीक बात है, आपके तमाम नेता इस बात को खारिज करते हैं कि नहीं, हम ऐसा कोई प्रयास नहीं कर रहे, लेकिन हर एक प्रयास में कांग्रेस को वही प्रयास नजर आता है। चलिए, और ये जो प्रदर्शन हुआ था इंदौर में, इसको लेकर के हमने आज का जो कार्यक्रम रखा, आप दोनों ठीक है,
नहीं, ये हमारा प्रयास नहीं है, कांग्रेस अपने अंतर्द्वंदों से घिरी हुई है, मैं यही कह रहा हूं।
ठीक है, ठीक है, चलिए ठीक है, देखते हैं अब लेकिन आने वाले वक्त में इसका असर कितना होता है। दूसरा जो विषय हमने आज उठाया था कि एक New Power Center डेवलप होता हुआ इंदौर में और ख़ास एक वर्ग में दिखाई पड़ रहा है और एक मांग रखी गई समर्थकों के जरिए, वो मांग नेता विशेष की है या वाकई में उस तरीके की भूमिका उनको मिल पाती है जैसा मांग की जा रही है, देखेंगे। आप दोनों का शुक्रिया, नमस्कार, धन्यवाद।